नमस्कार, आप देख रहे हैं deswanews और मैं हूं आपके साथ कुमार कौशिक। नए साल की शुरुआत के साथ कड़ाके ठंड के बावजूद बिहार की विभिन्न राजनीतिक दलों के द्वारा राजनीतिक बल का परीक्षण शुरू हो चुका है। अब विभिन्न पार्टियां जो हैं बिहार की, वो सभी पार्टियां मुस्लिम वोटर्स को आजमाने के लिए अब अपना अपना परीक्षण शुरू कर दी हैं। simanchal में दौरा शुरू करने का प्लानिंग शुरू हो चुका है। बताया जा रहा है कि अब आरजेडी के द्वारा भी यात्रा शुरू होने वाली है। सीएम नीतीश कुमार पश्चिम चंपारण से यात्रा शुरू करने वाले हैं। अब सूचना ये आ रही है कि आरजेडी के द्वारा भी simanchal यात्रा होगा। आरजेडी के प्रवक्ता के द्वारा ऐसा बताया जा रहा है कि यात्रा की कार्यक्रम की तैयारी शुरू हो गई है। simanchal में tejashwi yadav यात्रा करेंगे। नीतीश कुमार यात्रा की शुरुआत तो कर ही रहे हैं, अब tejashwi yadav भी simanchal यात्रा पर जाएंगे। और यह भी बताया जा रहा है कि ऐसा तब हुआ जब एआईएमआईएम के प्रमुख asaduddin owaisi ने एक निजी चैनल पर बयान दिया कि किशनगंज में हमारा प्रत्याशी खड़ा होगा। और ऐसा तब हुआ जब एआईएमआईएम के प्रमुख asaduddin owaisi ने एक निजी चैनल पर बयान दिया कि हम देश के किसी भी जिले से चुनाव लड़े या न लड़े, लेकिन बिहार के simanchal के किशनगंज में ताल जरूर ठोकेंगे, वहां पर हमारा प्रत्याशी जरूर होगा। अब इसको लेकर के राजनीतिक जानकारों के द्वारा कयास लगाया जा रहा है कि वो इसलिए कि asaduddin owaisi के पांच विधायकों में से चार विधायकों को tejashwi yadav ने यानी कि आरजेडी ने तोड़ दिया था और अपने में शामिल कर लिया था। अब asaduddin owaisi जो हैं वो बदला लेने के मूड में हैं और इसी मिजाज के तहत वो simanchal के किशनगंज में ताल ठोकने की बात कर रहे हैं। और इस बात को लेकर के अब राजनीतिक जानकार जो हैं वो कयास लगा रहे हैं और कह रहे हैं कि क्या tejashwi yadav asaduddin owaisi की धमकी से डर गए हैं और इसी डर के कारण वो simanchal यात्रा करने के चक्कर में लगे हुए हैं। वहां के मुस्लिम वोटर्स को अपने पाले में खींचने की कोशिश करने वाले हैं, क्योंकि आरजेडी जो है उसके द्वारा हमेशा ही एम वाई की रणनीति की जाती है। लेकिन अब तो tejashwi yadav यह भी कहते हैं कि ए टू जेड की रणनीति होगी, ए टू जेड की राजनीति होगी।
और अब asaduddin owaisi ने जब निजी चैनल पर यह खुलासा कर दिया है कि देश के किसी कोने में हमारी पार्टी चुनाव लड़े या न लड़े, मैदान में आए चाहे ना आए, लेकिन बिहार के किशनगंज में हमारी पार्टी का प्रत्याशी जरूर होगा, वहां पर चुनाव का ताल जरूर ठोका जाएगा। और इसी के बाद आरजेडी का प्रवक्ता ये बोलता है, आरजेडी के प्रवक्ता के द्वारा ये कहा जाता है कि हम लोग भी तैयारी कर रहे हैं simanchal यात्रा की और कार्यक्रम की शुरुआत, कार्यक्रम की तैयारी की शुरुआत हो चुकी है। इससे पहले 2020 के विधानसभा चुनाव में एआईएमआईएम ने simanchal की 24 विधानसभा सीटों में से 5 पर जीत हासिल की थी। simanchal में पूर्णिया, अररिया, किशनगंज और कटिहार शामिल है। किशनगंज में मुसलमानों की अनुमानित किशनगंज में मुसलमानों की अनुमानित जनसंख्या 67% है। कटिहार में 43%, अररिया में 40% और पूर्णिया में 38% आबादी है। और इस पूरे मुस्लिम आबादी को जो है वोट बैंक का मजबूत हिस्सा माना जाता है और उसी मुस्लिम वोट बैंक को लुभाने के लिए तमाम राजनीतिक पार्टियां जो हैं अपनी राजनीतिक बल का परीक्षण कर रही है। और इसी के तहत सभी लोग simanchal की ओर मुखर हो गए हैं। और asaduddin owaisi ने बयान दे दिया और आरजेडी के तरफ से भी अब तैयारियां शुरू हो गई हैं। सीएम नीतीश कुमार अपनी यात्रा की शुरुआत करने वाले हैं और इसके बाद tejashwi yadav यानी कि हमारे उप मुख्यमंत्री tejashwi yadav जो हैं वो भी simanchal की ओर मुखर होंगे, वहां से अपनी यात्रा शुरू करेंगे, वहां की मुस्लिम पार्टियों को अपने पाले में खींचने का कोशिश करेंगे। तो अब तक के लिए बस यही तक, फिर मिलते हैं नए मुद्दे नए सरोकारों के साथ। तब तक deswanews देखते रहिए। deswanews को अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, बेल आइकन दबाना नहीं भूलिए, साथ ही कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव देते रहिए। धन्यवाद।
सिर्फ खबर दिखाना deswanews का मकसद नहीं, deswanews की कोशिश है कि समाज की सूरत बदलनी चाहिए।
deswanews पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।